नवस्कार मैं आरती अदव और आज आपर अमबात करने वाले हूं उत्तर प्रदेश स्टेट मेडिकल फैकल्टी लखनव जैसा कि आप सभी को मालूम है कि यहापर फ़स्ट राउंड की काउंसलिंग की प्रोसेस चलाई जा रही जिसमें सीट एलाउट हो चुकी है यहापर जैसा कि आपने थमनेल पर देखी लिया हुआ बच्चों के साथ एक दोखा खिया जा रहा है दूसरी बात क्या आपको एडवीशन अब लेना चाहिए और जिन बच्चों के रुपए जमा हो चुके क्या उनके बापस हो सकते एडवीशन याद आपने लिया है तो बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि मेरे अडवीशन नहीं लेना चाहते तो क्या मेरे रुपए बापस हो सकते हैं तो यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो के मादम से दी जाएगी वीडियो को पूरा जरू देखीगा वीडियो आप सभी के लिए most important है दूसरी बा मैं जो भी बताती हूँ बिल्कु सही बताती हूँ जो notification में लिखा अधा पहले वही मैंने बताया हुआ है तो आप फाल्दू के comment मत किया करें हमें खुद पता है कि बच्चों के पास रुपए की विवश्ता कैसी होती है हम यह की students है आप भी हो तो हमें पता है खुद ठीक हम आपकी भावनाओं को समझती हूँ कि सभी के पास रुपए की विवश्ता नहीं है तो यह notice जो है वह उन्होंने अभी जारी किया है यह पहले से कोई notice इस प्रकार का नहीं था कि आप से extra फी से आप ली जाएगे लेकिन इसके लिए आवाज उठानी चाहिए और सभी लेना चाहिए चलिए तो हम आपको बता तो देखिए यहाँ पर जो नया notice जारी किया गया है उसमें लिखा हुआ है उक्त प्रसेचर में प्रवेश लेने बाले अब्यर्तियों को प्रतम वर्स का प्रसेचर सुल्ग ट्यूशन फीस 24,000 यानि 5000 रुपए आप से security फीस के लि निधारित अन्य मदों का सुल्ग समाने प्रसेचर केंडर के द्वारा जमा कराया जाएगा यानि जो ट्यूशन फीस 24,000 लगी उसके अत्रिक्त कुछ जरूरतों के लिए आप से 24 अलग से रुपए और लिये जा रहे लेकिन यहाँ पर यह बात पहले से नोंने नहीं थे हैं कहीं पर 4800 रुपए है कहीं पर 5000 कहीं बच्छे अजार है तो होस्टल की भीस तो जमा की जा सकती है वर्ट इतना जादर रुपए जमा नहीं किया जा सकता है यह बात आपको पहले से बतानी चाहिए तो बहुत सारे बच्चे एडवीशन ही नहीं लेते यहाँ पर य पहले से 24000 फिर उन्होंने ले लिए कॉलेज में जब हम एडवीशन कराने के लिए गए ऐसा नहीं कहना चाहिए इसके प्रतावाज उठाने चाहिए ज्यादा से ज्यादा सभी बच्चे मैसेज करो नहीं तो इनकी ओपिस लखनव में है बापस सभी लोग एक साथ होके जो नोटिस जो है वो आपको पहले से जारी करने चाहिए थे ये नोटिस आप क्यों जारी की और इतना ज़्यादा सभी के पास पैसा नहीं होता मुझे भी पता है और ये पहले लोग नोने किसी भी नोटिस में नहीं दिया था केजी एमियू की 43000 फिस है सेज किसी भी कॉलेज कि 43000 फिस नहीं है और नहीं ऐसा नोटिपिकेशन में दिया हुआ है अब बात कर लेते हैं यह पर सभी बच्ची हमारे साब से तो मैसेज करें जादा से जादा जिससे वो परेशान हो और उनसे कॉल करीगा जिससे आपकी समस्या हो सके कि सॉल्व हो जाए दूसरी बात यहा कि 2 लाख रुपए का खर्चा बैसे भी हो जाता है जादा ही हो जाएगा अपको गवर्मेंट कॉलेज मिला अच्छी खासी पढ़ाई आपको मिलेगी आप सुबदाय मिलेंगी अच्छी खासी तो आप हमारे साब से एडवीशन रस्त न करें एडवीशन ले ले और अब भी आपका खर्चा इतना ही हो जाएगा ठीक है यह अमारी सला है अच्छा लगे तो माना नहीं तो कोई दिक्कत नहीं अब बात कर लेते कि आपका पैसा बापस हो सकता है बहुत सारे बच्चे सोच रहें कि मैंने जो पैसा 19,000 रुपए जमा किया है 5000 रुपए यह मेर बापस हो सकता है तो चली हम आपको दिखा देते हैं यह आपने यह पैसा ओनलाइन जमा किया होगा तो बापस होने के चांस हैं आपके देखते हैं तो देखिए फीस बापसी से समंदित एक नोटिफिकेशन नो ने दे रखा पहले से ही कि कैसे फीस बापस हो सकती है कोर्स यह आप छोड़ना चाहते तो कैसे छोड़ सकते हैं कितने रुपए आपके बापस आ सकते हैं तो यह यह आपने 5000 रुपए सेक्योर्टी फीस के पूर्ण नहीं किये एड़ीस नहीं लिया जाके तो यह 5000 रुपए जो हैं वो आपको बापस नहीं आपर मिलेंगे इस बात को ध्यार रखना जो बच्चे एड़ीस नहीं लेने जा रहे हैं उनको यह 5000 रुपए बापस नहीं मिलेंगे सेक्योर्टी फीस वाले यह आप एड पॉंट लिखा कोर्स याद वोई कोई छोड़ता है तो पांच जार तो आपके जब तो कर लिए जाएंगे वो आपको फिर नहीं मिलेंगे और जो भी सुल्क आपने जमा किया है याद आपने ओनलाइन जमा किया है तो दस परसेंट की कटोती कर या ओफलाइन जैसे भी आपन की डेट निकल जोगी सब बच्चों का एडविशन हो गया सभी सीट या बल चुकी है उसके बाद आपको छोड़ते हो और अपनी फीस बापस लेना चाहते तो आपको फीस जो है वो बापस नहीं दी जाएगी अभी आप ले सकते हो अभी आपके पास टाइम है कि या पर अ आपको तब रुपए ये दिये जाएंगे ठीक है तो ये बात भी आप ध्यान से देख लीजिगा और आगे कोई डाउट है तो उस पर कमेंट करना और ज्यादा से ज्यादा बच्चे इस बात के लिए आवाज उठाए सबी बच्चे खटे हो के जो लखनव के पास में आप इसके वहाँ जाईए उनसे कहिए कि ऐसा क्यों आपने किया मेरे साथ और ज्यादा से ज्यादा मैसेज करो उनसे कॉल करिएगा जिससे वो परेशान हो कम से कम आपकी बात को सुने ठीक है तो आज के लिए तना ही रखते मिलते फिर नई अपडेट के साथ थैंक यू सो मच और लावेश्ट जेह हिंदे